ओके, सो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं OSI model. Very important ये आपका कॉन्सेप्ट है। अगर मैं बात करूँ नेटवर्क मॉडल की, नेटवर्क मॉडल की, तो मेरे पास दो मॉडल हैं। एक है हमारे पास OSI model और एक है हमारे पास TCP/IP मॉडल। अब ये जो दोनों मॉडल्स है बेसिकली इसके अंदर आपका जो OSI model की बात करूँ, इसको हम लोग रेफरेंस, रेफरेंस मॉडल बोलते हैं, और जो हमारा TCP/IP मॉडल है इसको हम लोग इम्प्लीमेंट मॉडल बोलते हैं। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में ही आपके जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली इसमें आपके आ, एक फ्लो को समझाया गया है कि आपके नेटवर्क में जो प्रोटोकॉल्स हैं दो सिस्टम के बीच में वो कैसे काम करते हैं, इसको एक्सप्लेन किया गया है टू डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स के बेसिस पे, राइट। तो जो रेफरेंस मॉडल है इसको हमें बताया गया कि इस पर्पस के लिए कि एक्चुअल में नेटवर्क में दो कंप्यूटर कैसे अपने आपस में जो है कम्युनिकेशन करते हैं, इसको एक्सप्लेन किया गया है OSI model के अंदर। और उसी चीज़ को हम लोग, क्योंकि OSI model को हम लोग रेफरेंस के लिए यूज़ करते हैं, इसको हम लोग डायरेक्टली इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, तो जो इंप्लीमेंट मॉडल है which is TCP/IP model. तो अभी जो हमारा जो कॉन्सेप्ट रहेगा जो हम लोग पढ़ेंगे विच इज OSI model, तो OSI model को पढ़ने के बाद आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगा कि नेटवर्क में दो कंप्यूटर आपस में किस तरीके से कम्युनिकेट जो है करते हैं, राइट। नाउ जो हमारा, अगर मैं बात करूं 1970s की, तो उस टाइम पे हमारे पास नाइनटीन सेवेंटीज़ की, अगर मैं एक मिनट गाइस होल्ड करना, एक मिनट, एक मिनट होल्ड करना, बात करूं, ठीक है, तो उस टाइम पे हमारा नेटवर्क इनिशियली आया ही था, और उस टाइम पे कुछ कंपनीज थी जैसे कि IBM, डेकनेट, ठीक है। ये कंपनीज क्या करती थी, मैं 1970s की बात करूं जब नेटवर्क हमारा एक्चुअल में कह लो कि स्टार्ट ही हुआ था, राइट। तो IBM, डेकनेट, ऐसे और भी कंपनियां थी, हमने दो एग्जांपल लिया जैसे IBM, डेकनेट, ये क्या करती थी, अपने अपने डिवाइसेस को मैन्युफैक्चर्स करती थी, ये डिवाइसेस बनाते थे, नेटवर्क डिवाइसेस जैसे कि कंप्यूटर, स्विचेस, राउटर। अब <clears throat> जब 1970s में हर कोई तो कंप्यूटर यूज नहीं करता था, राइट, तो वहां पे जो कंप्यूटर थे वो क्या थे हमारे, लिमिटेड थे, राइट। कंप्यूटर्स क्या थे, लिमिटेड थे, और बेसिकली हम इनको कहाँ पे यूज करते थे, ऑफिसेज में। तो होता क्या था कि उस टाइम पे 1970s में जो ये कंपनीज थी ये अपने स्टैंडर्ड को फॉलो करते थे। अपने स्टैंडर्ड को फॉलो करते थे मतलब कि क्या है कि अगर आईबीएम है एग्जांपल, <coughs> तो आईबीएम जो डिवाइसेस बनाता है, जैसे कि कंप्यूटर बना रहा है, तो उस कंप्यूटर के अंदर जो प्रोटोकॉल यूज होते थे वो आईबीएम के खुद के बनाए हुए होते थे। तो इससे होता क्या था उस टाइम पे कि अगर एक ऑफिस में एक नेटवर्क को हम डिजाइन कर रहे हैं तो वहाँ पे सारे के सारे कंप्यूटर या तो मैं आईबीएम के लगाऊँगा या तो मैं वो कंप्यूटर सारे अपने डेकनेट के लगाऊँगा। यानी जितने भी डिवाइसेस मैं लगाऊँगा वो सारे या तो आईबीएम से होंगे या तो सारे डेकनेट से होंगे। क्यों? क्योंकि अगर मैं दो डिफरेंट वेंडर के सिस्टम अपने ऑफिस में लगा दूँ, एक आईबीएम का लगा दूँ, ठीक है, और एक मैं डेकनेट का लगा दूँ, तो ये कंप्यूटर कभी भी आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकते थे, क्योंकि आईबीएम अपना स्टैंडर्ड फॉलो करता था और डेकनेट अपना। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, दो ऐसे लोगों को हम लोग खड़ा कर दें, जैसे सपोज ये एक, एक है यूजर वन, एक है यूजर टू। ये जो यूजर है ये सिर्फ हिंदी जानता है और ये सिर्फ चाइना, चाइनीज जानता है, तो इसको चाइनीज नहीं आती, इसको हिंदी नहीं आती, तो क्या इनके बीच में कम्युनिकेशन होगा? नहीं। तो कम्युनिकेशन अगर इन दोनों को करना है, अगर इनको कम्युनिकेशन करना है तो एक स्टैंडर्ड को फॉलो करना पड़ेगा। कौन सा फॉलो करना पड़ेगा? इनको क्या करना होगा, ग्लोबल लैंग्वेज जिसे बोलते हैं हम इंग्लिश। तो इनको इंग्लिश आनी चाहिए, अगर ये इंग्लिश जानेंगे तो आपस में कम्युनिकेट कर पाएँगे, नहीं तो कम्युनिकेशन नहीं होगा। तो इन्हें एक स्टैंडर्ड फॉलो करना चाहिए। तो इसी <clears throat> जब नाइनटीन सेवेंटीज में जब इनिशियली सिस्टम आया था तो उस टाइम प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन नाइनटीन एटीज़ के आते आते नेटवर्क में कंप्यूटर इतने ज़्यादा होने लग गए, जिससे क्या है कि एक नॉर्मल एक, एक मान के चलो एक कंपनी आप खोल रहे हो तो आपको प्रॉब्लम ये होती थी कि आपको सारे कंप्यूटर या तो डेकनेट से लेने होते थे या सारे कंप्यूटर आपको आईबीएम से लेने होते थे। तो अब प्रॉब्लम ये था कि आपको वेंडर स्पेसिफिक नेटवर्क को यूज करना पड़ता था। तो ये प्रॉब्लम देखी गई नाइनटीन एटीज़ में कि भैया हमें कुछ ऐसा कुछ करना चाहिए जिससे कि दो डिफरेंट वेंडर के सिस्टम क्या हो आपस में कम्युनिकेट कर पाए। तो नाइनटीन एटीज़ में एक मॉडल को डिजाइन करने के लिए, या कह लो कि कुछ मल्टीपल वेंडर्स ने मिलकर एक मीटिंग रखी और नाइनटीन एटी फोर में एक मॉडल को लेकर आया गया। कब? नाइनटीन एटी फोर में एक मॉडल को लॉन्च किया गया जिसको बोलते हैं हम लोग OSI model. अब इस मॉडल को लॉन्च करने का रीजन था two different vendor system, two different, different, different vendors system can communicate each other. यानी आपके दो डिफरेंट वेंडर के सिस्टम आपस में कम्युनिकेट कर पाए, इसीलिए OSI model को लॉन्च किया गया 1984 में। और किसने लॉन्च किया? आईएसओ ने, industry standard organisation. Full form आप देख लेना, I for industry, S for standard, O for organisation. तो ये संस्था थी जिसने 1984 में OSI model को लॉन्च किया। रीजन कि दो डिफरेंट वेंडर के सिस्टम आपस में क्या कर पाए, कम्युनिकेट कर पाए। यहां तक समझ में आया रैपी जी? <coughs> इतनी चीज क्लियर है?
हाँ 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 सर, क्लियर क्लियर।
ठीक है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट, अब ये जो OSI model है इसको टोटल 7 लेयर्स में डिवाइड किया गया। जैसे कि पहला लेयर है हमारे पास एप्लीकेशन, नॉट अ पहला layer, this is <coughs> layer 7, layer 7 it is an application layer. Layer 6, total 7 layers है इसमें, तो लेयर जो लेयर 6 है which is a presentation layer. Layer 5 session layer, layer 4 which is transport layer, layer 3 which is network layer. <coughs> इसके बाद है हमारे पास layer 2 data link layer and layer 1 physical layer. तो टोटल हमारे पास ये 7 लेयर्स होती हैं और ये सातों लेयर एक सिस्टम पे होता है। ये हमारा एक वर्चुअल कॉन्सेप्ट है, आप इसको देख नहीं सकते। हाँ, जब भी कंप्यूटर में कोई डेटा नेटवर्क में सेंड करता है, कोई भी device, not only computer, any device, when send a packet in the network, तो आपका सबसे पहले डेटा एप्लीकेशंस लेयर से होते हुए होते हुए ये फिजिकल लेयर पे जाता है, देन उसको फिर वायर में प्लेस कर दिया जाता है। और जो रिसीवर होता है, तो रिसीवर क्या होता है, वो अपने इस फिजिकल लेयर पे डेटा रिसीव करता है और इस तरह से डेटा एप्लीकेशन पे रिसीव कर लेता है। तो ये आपका एक टॉप टू डाउन अप्रोच होता है। <clears throat> अब इन लेयर्स का क्या काम होता है वो अब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली जो लेयर है OSI model की, which is application layer, application layer, और इस एप्लीकेशन लेयर को हम लोग लेयर 7 भी बोलते हैं। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है समझते हैं पहले। एप्लीकेशन लेयर ये कह सकते हैं user data, users data created और जनरेटेड हेयर, यानी जो <clears throat> जो एक यूजर है, जैसे आप मैं एक यूजर हैं, वो क्या करेंगे, डेटा को इस लेयर पे जनरेट करेंगे। अब डेटा को जनरेट करने के लिए we need an application, we need an application to generate data. यानी मुझे क्या चाहिए, एक एप्लीकेशन चाहिए जो कि क्या करे, डेटा को जनरेट करे और नेटवर्क पे उसको क्या करे, सेंड करे। देखो ये सारी चीजें अपने आप होती हैं, लेकिन कुछ चीजें जो है हमें मैनुअल प्रोसेस करनी पड़ती हैं, ठीक है। अब एप्लीकेशन लेयर पे डेटा को जनरेट करने के लिए क्या चाहिए आपको, एक एप्लीकेशन चाहिए जो क्या करेगा, नेटवर्क में डेटा को जनरेट करेगा। अब कौन-कौन सी एप्लीकेशन है जो हमारी एप्लीकेशन लेयर पे काम करती हैं, जैसे कि हमारे पास वेब ब्राउजर हो गया, वेब ब्राउजर हो गया आपका, अ, ईमेल क्लाइंट एप्लीकेशन हो गई, ईमेल क्लाइंट या ईमेल एप्लीकेशन मैं बोल दूँगा यहाँ पे, ठीक है, CMD application, command prompt application, ये वो एप्लीकेशंस हैं, और भी एप्लीकेशंस हैं, एक सेक्टर लिख देता हूँ, और भी हो सकते हैं। ये वो कुछ एग्जाम्पल हैं, ये, ये एप्लीकेशंस हैं जो क्या करते हैं, नेटवर्क में एप्लीकेशन लेयर पे डेटा जनरेट करते हैं। समझते इसको एक एग्जाम्पल से। देखो अगर आपको वेबसाइट एक्सेस करनी है, तो अगर आपको वेबसाइट एक्सेस करना है, ये आपका लैपटॉप है या डेस्कटॉप व्हाटएवर, तो आपको वेबसाइट एक्सेस करने के लिए क्या चाहिए, एक वेब ब्राउजर। अब वेब ब्राउजर पे जब आप ओपन करते हो, लाइक मैंने ये गूगल क्रोम ओपन किया, तो गूगल क्रोम भी है क्या है, एक वेब एप्लीकेशन है, वेब ब्राउजर है। तो एक सेकंड होल्ड करो, ये खुल गया, राइट। तो यहाँ पे ये जो टैब है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ W W W dot Cisco dot com. तो अब यहाँ पे देखोगे कि सिस्को की एक वेबसाइट जो है खुल गई, राइट। अब इस वेबसाइट के अंदर क्या है, डेटा है, जिसमें आपको कुछ टेक्स्ट दिख रहे हैं, है ना, कुछ आपको लिंक दिख रहे हैं, आपको कुछ इमेजेस दिख रही हैं। तो ये डेटा आपको किस फॉर्मेट में मिल रहा है, टेक्स्ट के फॉर्मेट में, ऑडियो के फॉर्मेट में, वीडियो के फॉर्मेट में आपको डेटा मिल रहा है आपके वेब ब्राउजर पे।
तो यहाँ पे प्रोसेस क्या हुआ, आपने अपने सिस्टम पे वेब एप्लीकेशन को ओपन करके, यानी वेब ब्राउजर को ओपन करने के बाद उसके एड्रेस बार में अपने www.cisco.com एक वेबसाइट के लिए रिक्वेस्ट करी और रिक्वेस्ट आपके सिस्टम से जनरेट हुआ, आपके इंटरनेट पे गया। इंटरनेट के पीछे यहाँ पे एक सिस्को की वेबसाइट रखी हुई है, इसके पास रिक्वेस्ट गई और इसने क्या किया, इस वेब सर्वर के पास कोड होता है, या मान के लो कोड को छोड़ देते हैं अभी, इसके पास वेबसाइट है और वो वेबसाइट का एक्सेस आपको क्या दे दिया, आपको एक्सेस दे दिया और आपके स्क्रीन पे क्या खुल गया, वेबसाइट खुल गया। तो उस वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए आपको क्या चाहिए, एक एप्लीकेशन, कौन सा, वेब ब्राउजर। और वेब ब्राउजर में आपने क्या टाइप किया, एड्रेस टाइप किया और आपके पास एक वेब डेटा का रिक्वेस्ट आपके सिस्टम से गया और आपके सर्वर से वेब डेटा क्या हो गया, रिसीव हो गया। तो यानी एप्लीकेशन लेयर पे क्या होता है, आपका डेटा जनरेट होता है। तो एप्लीकेशन लेयर का काम क्या होता है, डेटा जनरेट करना, जैसे हमने भी www.google.com से किया। करने के लिए मुझे क्या चाहिए, एक एप्लीकेशन चाहिए जो क्या करता है आपका एप्लीकेशन लेयर, आपके एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे वेब ब्राउजर, ईमेल क्लाइंट। तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन लेयर क्या करते हैं, डेटा को जनरेट करते हैं। अब देखो, एप्लीकेशन लेयर पे डेटा को जनरेट करने के लिए बहुत सारे एप्लीकेशंस होती हैं और उन एप्लीकेशंस को उस एप्लीकेशन की मदद से, जैसे वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन है, ईमेल क्लाइंट एक एप्लीकेशन है, इनके थ्रू मैं एक डेटा जनरेट करवा रहा हूं। एप्लीकेशन लेयर से डेटा जनरेट हो रहा है पहले, और जो डेटा जनरेट हो रहा है उस डेटा को जनरेट करने के लिए मुझे क्या चाहिए, प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं, कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं, there is some set of rules जो क्या करते हैं, कुछ इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके काम करते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपको पानी पीना है, तो पानी पीने के दो मेथड हो सकते हैं, या आप क्या करेंगे, आप जाएंगे, उठेंगे, आप गिलास लेंगे, पानी भरेंगे और उसके बाद खुद पियेंगे, यानी इस प्रोसेस को आपने मैनुअली खुद किया। दूसरा तरीका क्या है, आप किसी को बोल दें कि भाई मेरे को पानी पिला दो, तो वो आपके लिए पानी लेकर आएगा और आपको देगा। तो एक काम करने के दो तरीके हैं, आप एक खुद करेंगे, दूसरा आप किसी से करवाएंगे। तो इसी तरीके से नेटवर्क में जब डेटा आप जनरेट करवा रहे हैं तो ये डेटा ऑटोमेटिकली जनरेट हो रहा है। ऑटोमेटिकली डेटा को जनरेट करने के लिए देयर इज सम प्रोटोकॉल्स। तो आपके एप्लीकेशन लेयर पे बहुत सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं जो कि डेटा को क्या करते हैं, जनरेट करते हैं। जैसे कि मैं कुछ प्रोटोकॉल्स के नाम लिखवा रहा हूं, HTTP, HTTPS, FTP, ये सुना होगा आप लोग आपने, है ना रिपी, इसके बारे में HTTP, HTTPS करके होता है, है ना, टेलनेट, पता सुना है ना आपने?
Yes, yes,
ओके, तो ये हमारे एप्लीकेशन लेयर के प्रोटोकॉल्स हैं, DNS, DHCP, IMAP, POP, SMTP, SNMP, RIP, BGP. There are many many protocols, there are many many protocol etcetera. लिखने बैठेंगे तो अंत ही नहीं होगा, ठीक है। तो ये वो सब प्रोटोकॉल्स हैं जो मैंने लिखवा दी आपके सामने, जो हम लोग डे टू डे में यूज करते हैं, लाइक दिस। तो ये वो प्रोटोकॉल्स हैं जो कि एप्लीकेशन लेयर पे काम करते हैं। अच्छा, मैं थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले एक और चीज बता दूं। जो हमारे पास ये जो चीज रह गई थी पहले उसको कवर कर लेते हैं, फिर हम वापस आगे बढ़ेंगे। जो ऊपर की जो टॉप लेयर्स देख रहे हो आप, कौन कौन सी ऊपर की तीन layers, layer 7, layer 6 and layer 5, इसको हम लोग बोलते हैं अपर लेयर। मैं एक मिनट के लिए जस्ट अ मिनट देना, मैं आपको एक चीज बता। तो ऊपर की जो तीन लेयर्स हैं इसको हम लोग बोलते हैं अपर लेयर, ठीक है। इसके बाद जो नीचे की तीन लेयर्स हैं, सबसे नीचे की, आ, मैं मार्क करता हूं ब्लू कलर से, ये वाली, इसको बोलते हैं हम लोअर लेयर। और ये जो आपकी लेयर है ट्रांसपोर्ट वाली, इसको हम बोलते हैं हार्ट ऑफ ओएसआई। तो these are three categories, layers को तीन मैंने अलग कैटेगरी में डाल दिया, ठीक है। जो ऊपर की जो लेयर है, जो अपर लेयर जिसे बोलते हैं, इस पे आपके काम करते हैं software developers, software developers, right. और नीचे की जो लेयर्स हैं, कौन कौन सी मैं बता देता हूं, layer 4, layer 3 and layer 2, ये जो तीन लेयर्स हैं, from layer 4 to layer 2, इस पे आपके काम करते हैं NETWORKING ENGINEER, राइट। और जो सबसे नीचे की लेयर है इस पे आपके हार्डवेयर इंजीनियर काम करते हैं। हार्डवेयर इंजीनियर से मीन्स अगर मान के चलो कि आपके लैपटॉप का एनआईसी कार्ड खराब हो गया, तो उसको ठीक करने के लिए आप किसी जो एनआईसी कार्ड को जो, जो बोर्ड वगैरह रिपेयर करते हैं उनके पास आप उसको लेकर जाएंगे। एक सेकेंड, हाँ, तो उसके पास लेके जाएंगे, वो ठीक करेगा, आप ठीक नहीं कर सकते, राइट। तो इसी तरीके से ये तीन अलग अलग कैटेगरीज हैं। तो जो हमें जो सबसे ज्यादा फोकस रखनी है ना, वो रखनी है लेयर 4 पे, लेयर 3 पे, लेयर 2 पे, क्योंकि नेटवर्क में जो प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ेंगी वो ये तीन ही लेयर्स पे करेंगे और इन्हीं तीन ही लेयर पे आपको ट्रबल शूट करना होता है। जो ऊपर की लेयर्स हैं <clears throat> उन पे अगर <clears throat> कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉफ्टवेयर वाला देखेगा। एग्जाम्पल, अब एक बात बताओ, आपके सिस्टम लैप, आपके फोन में एक व्हाट्सएप एप्लीकेशन है, और ये एप्लीकेशन काम नहीं कर रही है, तो आप नेटवर्क वाले के पास थोड़ी जाओगे, जिसने इस एप्लीकेशन को बनाया उसके पास जाओगे ना। तो इसीलिए जो ऊपर की तीन लेयर्स हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एप्लीकेशन डेवलपर्स की होती है, बाकी नीचे की जो मैंने आपको बताया वैसे करना है, ठीक है। तो हम लोग वापस से एप्लीकेशन लेयर पे आते हैं। तो एप्लीकेशन लेयर पे आपके ये सारे प्रोटोकॉल्स काम करते हैं। यहां तक क्लियर है रेपी जी, कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे?
नहीं सर।
ठीक है, म्यूट कर लीजिए, बाकी कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद जो दूसरा जो लेयर सेवन है, लेयर सिक्स है सॉरी, इसको बोलते हैं हम लोग प्रेजेंटेशन लेयर। अब प्रेजेंटेशन लेयर का क्या है, data present in this layer, मैं लिख देता हूं, in this layer data will present in <clears throat> in this layer data will present in correct format, ठीक है। दूसरा, it provide encryption, decryption. अभी समझाऊंगा ये चीज क्या होती है, पहले लिखवा देता हूं। थर्ड पॉइंट, प्रोवाइड, ये जो डेटा है इट प्रोवाइड, इट्स प्रोवाइड, यहां भी लिख देता हूं, it's provide, it's provide comparison, compression, compression and decompression. यानी जो आपका एप्लीकेशन, जो सॉरी जो प्रेजेंटेशन लेयर है उसके ये तीन काम है, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि इसका मतलब क्या है, प्रेजेंट फॉर्म, करंट फॉर्मेट में या फिर करेक्ट फॉर्मेट में कैसे उसको फॉर्म करना, क्या मतलब क्या होता है, ठीक है। देखो, जब आपने यहाँ पे Cisco dot com W W W type किया तो आपके सामने ये जो डेटा है ये किस फॉर्मेट में प्रेजेंट हो रहा है, एक वेबसाइट के फॉर्म में प्रेजेंट हो रहा है, जहां पे आपको कुछ टेक्स्ट मिल रहा है, है ना, आपको इमेजेस मिल रही हैं। अगर मैं नेक्स्ट टैब खोलता हूं और यहाँ पे टाइप करता हूँ यूट्यूब, तो आप देखोगे कि यहाँ पे जो डेटा है वो आपके वीडियो के फॉर्मेट में होगा, राइट। कुछ वीडियोस हैं, टेक्स्ट है, इमेज है, मैं प्ले करूँ तो वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे मैं गाना डॉट कॉम टाइप करता हूँ एक सेकेंड, गाना, तो गाना डॉट कॉम भी एक वेबसाइट है जहाँ पे आप अपने सॉन्ग वगैरह सुन सकते हो ऑडियो फॉर्मेट में, राइट। तो आपका यहाँ पे डेटा किस फॉर्मेट में है? ऑडियो के फॉर्मेट में है। तो कहने का मतलब क्या है, देखो एग्जाम्पल समझो इस चीज को। आपका सिस्टम था जो किससे कनेक्टेड है? इंटरनेट से कनेक्टेड है, और इंटरनेट के पीछे एक सिस्को की वेबसाइट खुली थी, सिस्को की ये वेबसाइट है सिस्को डॉट कॉम। अब आपको पता है कि सिस्को की जो वेबसाइट है वो सर्वर पे पड़ा हुआ है, तो डेटा किस फॉर्मेट में पड़ा हुआ है? कोड फॉर्मेट में, क्योंकि जब वेबसाइट को हम लोग बनाते हैं तो हम कोडिंग करते हैं एचटीएमएल का, सीएसएस का, जावास्क्रिप्ट का, पता है ना ये चीज तो आपको, है ना, इसी से तो डेटा बनता है ना, यस और नो, इसी से तो हमारी वेबसाइट बनती है, क्लियर है ना।
Yes sir.
तो ये सर्वर पे क्या पड़ा है हमारे पास? कोड पड़ा हुआ है। अब जब आप अपने सिस्टम से W W W dot Cisco dot com type करते हो तो आपके सिस्टम से जो रिक्वेस्ट गई सर्वर के पास, सर्वर के पास जो कोड था वो सारा का सारा कोड आपको क्या दे दिया? आपके एप्लीकेशन को दे दिया। तो आपके एप्लीकेशन ने डेटा रिक्वेस्ट करी, सर्वर के पास गया, एप्लीकेशन लेयर ने जो सर्वर का पार्ट पड़ा था उसने डेटा उठा के आपके एप्लीकेशन को दे दिया, और एप्लीकेशन पे जब डेटा आया, डेटा आने के बाद एप्लीकेशन लेयर ने क्या किया, और डेटा को रिसीव करने के बाद हैंड ओवर कर दिया प्रेजेंटेशन लेयर को। यानी एप्लीकेशन लेयर ने डेटा हैंड ओवर किसको कर दिया? प्रेजेंटेशन लेयर को। जब प्रेजेंटेशन लेयर पे जब डेटा आया तो डेटा किस फॉर्मेट में आया? कोड के फॉर्मेट में रिसीव हुआ, और उस कोड को कन्वर्ट करके आपको वेबसाइट के फॉर्म में, ऑडियो के, वीडियो के फॉर्म में आपको दिखा दिया। तो ये जो आप जो वेबसाइट देख पा रहे हो, हाँ, ये जो वीडियोस देख पा रहे हो, ये जो आप वेबसाइट देख पा रहे हो जिसमें इमेज टेक्स्ट है, किसकी हेल्प से? प्रेजेंटेशन लेयर की हेल्प से। प्रेजेंटेशन लेयर ने उसको कन्वर्ट कर दिया एक ऐसे फॉर्मेट में एक यूजर उसको समझ पाए। तो प्रेजेंटेशन लेयर का काम होता है डेटा को एक करेक्ट फॉर्मेट में प्रेजेंट करना, प्रेजेंटेशन, प्रेजेंट करना। तो आपको ऑडियो के फॉर्म में प्रेजेंट कर रहा है, वीडियो के फॉर्म में, कौन कर रहा है बैकएंड पे? प्रेजेंटेशन लेयर। समझ में आ रहा है? क्लियर? क्लियर हो रही चीजें?
Yes sir.
ओके। अब प्रेजेंटेशन लेयर का दूसरा काम क्या है? इंक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन करना। इंक्रिप्शन करना एंड डिक्रिप्शन करना। आपको पता है इंक्रिप्शन का मतलब क्या होता है रपी जी? What do you mean by the encryption? Do you know? अगर पता है तो हाँ, नहीं पता, ठीक है।
नहीं नहीं नहीं।
इंक्रिप्शन क्या है? It is a method, it is a method to convert your data, convert your data plain text Into into cipher format, cipher text. मतलब आपके डेटा को ऐसे फॉर्मेट में चेंज कर देना ताकि जो एक नॉर्मल, एक आम इंसान उसको समझ ना पाए। कहने का मतलब देखो, अगर एक मैसेज है हेलो और ये नेटवर्क में ऐसे ही भेज दूं, एक यूजर है या अटैकर है, इस अटैकर ने डेटा को स्निफ किया, पकड़ा और अंदर के मैसेज को पढ़ लिया, तो क्या हुआ, मेरा जो मैसेज था वो एक थर्ड पर्सन ने उसको क्या कर लिया, रीड कर लिया। <clears throat> तो मैं कैसा क्या करूं कि मेरा जो ये जो टेक्स्ट है अगर मैं नेटवर्क में भेजूं तो कोई पढ़ ना पाए। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, इस टेक्स्ट को कन्वर्ट कर दूंगा एक फॉर्मेट में। जैसे ये हेलो है इसको कन्वर्ट कर दूंगा like one two dollar hash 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 percentage. तो ये हेलो को कन्वर्ट कर दिया एक सर्टेन कोड में और इस कोड को मैंने आगे फॉरवर्ड कर दिया सपोज। तो ये जो ये जो आपके पास जो कोड आया कन्वर्ट हो गया, इसी को बोलते हैं हम इंक्रिप्शन। और ये इंक्रिप्शन आपका कौन प्रोवाइड करता है, प्रेजेंटेशन लेयर। देखो अगर आपने वेबसाइट एक्सेस करी है तो वेबसाइट या तो एचटीटीपी बेस्ड होगी या तो एचटीटीपीएस बेस्ड होगी। <clears throat> अगर ये <coughs> सॉरी <coughs> अगर एचटीटीपी है, एक सेकंड होल्ड करना, अगर एचटीटीपी है तो <clears throat> डेटा आपका नॉट इंक्रिप्टेड, और अगर एचटीटीपी बेस्ड है तो डेटा आपका इंक्रिप्टेड होगा, डेटा आपका इंक्रिप्टेड होगा। नाउ तो अब आपका जो प्रेजेंटेशन लेयर है वो क्या प्रोवाइड करता है, इंक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन। देखो इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन हर बार नहीं करेगा, डिपेंड करता है कि आपने एप्लीकेशन लेयर पे कौन से एप्लीकेशन मतलब कौन से प्रोटोकॉल को यूज किया है डेटा को जनरेट कराने के लिए। <clears throat> जैसे कि हमारा एचटीटीपी जो है वो सिक्योर नहीं है, एचटीटीपीएस हमारा सिक्योर है। इसी तरीके से एक प्रोटोकॉल एग्जांपल टेलनेट जो सिक्योर नहीं है और एसएसएच ये सिक्योर है। तो अगर डेटा आपने एचटीटीपी के थ्रू जनरेट किया है तो प्रेजेंटेशन लेयर इंक्रिप्शन प्रोवाइड नहीं करेगा। अगर एचटीटीपी बेस्ड है, एस बेस्ड है, एचटीटीपीएस बेस्ड है, तो प्रेजेंटेशन इसको क्या करेगा, ऑटोमेटिकली इनक्रिप्ट कर देगा। अगर आपने टेलनेट के थ्रू डेटा को एक्सेस किया है, आगे चल के टेलनेट पढ़ेंगे हम लोग, तो वहां पे डेटा आपका इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में नहीं है, यानी ये जो प्रेजेंटेशन लेयर है वो डेटा को इनक्रिप्ट नहीं करेगा और एसएसएच के थ्रू डेटा को इनक्रिप्ट करेगा। तो यानी प्रेजेंटेशन लेयर इंक्रिप्शन करता है और डिक्रिप्शन का मतलब उल्टा, इंक्रिप्शन का मतलब है प्लेन टेक्स्ट को कन्वर्ट कर देना सिफर टेक्स्ट में, जैसे कि हेलो को कन्वर्ट कर दिया हैश परसेंटेज वन टू थ्री, ये कन्वर्ट कर दिया, तो ये प्लेन टेक्स्ट है और ये सिफर टेक्स्ट है। इन, इसको बोलते हैं इंक्रिप्शन, इसको बोलते हैं डिक्रिप्शन। <clears throat> और अगर आपने <clears throat> कोड में लिखा हुआ उसको अगेन कन्वर्ट कर दिया टेक्स्ट, प्लेन टेक्स्ट में, तो इसको बोलेंगे डिक्रिप्शन। तो प्लेन टेक्स्ट को कन्वर्ट करना in a cipher text is called encryption. Again उस वापस उस टेक्स्ट को वापस से प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट करना is provide the decryption. तो जो सेंडर होगा वो डेटा को इनक्रिप्ट करके भेजेगा नेटवर्क में, और जो रिसीवर होगा वो डेटा को डिक्रिप्ट करेगा। तो इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन का मतलब समझ में आया रेपी जी?
हाँ हाँ सर, ओके।
ओके, नाउ अगला बात हमारा है जो प्रेजेंटेशन लेयर प्रोवाइड करता है, which is compression and decompression. देखो अगर मैं आपको एक चीज बता दूं ना, देखो ये प्रेजेंटेशन लेयर अपने आप काम करेंगे, आप इसके अंदर कुछ नहीं करते हो रेपी जी, ठीक है, कि यूजर के कंट्रोल में ये चीज नहीं होती है कि मैं डेटा को इनक्रिप्ट करूंगा या डिक्रिप्ट करूंगा, ये सब चीजें ऑटोमेटिकली प्रोटोकॉल करता है। बैकएंड में हो क्या रहा है हम उसको समझ रहे हैं। देखो एग्जाम्पल यार बताओ, जब आप एक मूवी देखने जाते हो, जब आप एक मूवी देखने जाते हो तो वो थ्री आवर्स की मूवी होती है, जो एवरेज टाइम मैं ले रहा हूं, तो थ्री आवर्स एवरेज जो आवर्स की जो मूवी है आप उसको एंजॉय करते हो, उसके बैकएंड में कितना टाइम लगा होगा उसको बनाने में, डायलॉग डिलीवरी करने में, स्क्रिप्ट लिखने में, तो वहां पे पहले पूरी शूटिंग हुई होगी, उसके बाद तीन घंटे की मूवी बनी है। तो जब आप मूवी को देखते हो तो आप सिर्फ मूवी को एंजॉय करते हो, बैकएंड में क्या होता है तो उसको आपको पता होता है। इसी तरीके से मैं जो बात कर रहा हूं अभी, ये सारी चीजें बैकएंड में अपने आप हो रही होती हैं, यहाँ पे आपको कुछ खुद से कुछ नहीं करना है, राइट। तो ये माइंड में कभी मत समझ लेना इसको हम कैसे करेंगे सर, इनक्रिप्ट कैसे करूंगा मैं, हाँ कैसे कन्वर्ट करूंगा मैं, नहीं, ये आप खुद नहीं करेंगे, ये बैकएंड में अपने आप चीजें हो रही हैं। मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूं कि चीजें कैसे काम करती हैं बैकएंड में, ठीक है। तो कंप्रेशन एंड डीकम्प्रेशन, कंप्रेशन एंड डीकम्प्रेशन, ये कौन प्रोवाइड करता है आपका प्रेजेंटेशन लेयर। कैसे, क्या, कैसे उसको समझते हैं। आप सभी लोग व्हाट्सएप को यूज करते होंगे, आप सभी लोग जो है व्हाट्सएप को यूज करते होंगे, राइट। तो जब आप व्हाट्सएप को यूज करते हैं तो सभी लोग व्हाट्सएप से हम लोग एक पिक जो है हम भेज सकते हैं। क्या बता पाएगा कोई कि अगर हम डायरेक्टली पिक को एज अ डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में भेजते हैं, एक तो हम डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में पिक्चर को भेज सकते हैं व्हाट्सएप से, दूसरा हम नॉर्मली डायरेक्टली सेंड कर सकते हैं पिक्चर को, दोनों में क्या डिफरेंस है? डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में भेजने का क्या डिफरेंस है और डायरेक्टली फोटो को भेजना क्या में क्या डिफरेंस है? कोई बता पाएगा आप लोगों में से जो लोग व्हाट्सएप यूज करते हैं, कभी किसी ने?
सर डायरेक्टली भेजने में क्या होगा कि जो क्वालिटी ऑफ पिक्चर है अगर हम डॉक्यूमेंट्स में भे- भेजेंगे as compare to directly picture में वो ज़्यादा बेटर रहता है सर।
क्वालिटी क्वालिटी।
राइट राइट, क्यों होता है?
डॉक्यूमेंट्स पिक्चर में।
देखो तो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ प्रेजेंटेशन लेयर का काम OSI model में कैसे होता है। तो OSI model में प्रेजेंटेशन लेयर होता है जिसका काम होता है कंप्रेशन एंड डिकम्प्रेशन करना। तो क्या होता है कि जब आप इमेज को जब आप डायरेक्टली ऐसे ही भेज देते हो डायरेक्टली, तो वहां पे कम, आपकी जो पिक्चर की क्वालिटी है वो श्रिंक हो जाती है, कंप्रेस हो जाती है। चार एमबी की फाइल थी फोटो की एक्चुअल क्वालिटी, जब आप उस इमेज को डायरेक्टली भेज देते हो तो उसकी क्वालिटी वन एमबी घट के हो जाती है। क्यों? क्योंकि उस एप्लीकेशन ने उसको क्या कर दिया, यानी उस प्रेजेंटेशन लेयर में जब आया वो, उसने उसको कंप्रेस करके भेजा। अब आप उसके डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट में भेजते हो तो वहां पे कंप्रेशन नहीं करता है। तो कंप्रेशन का मतलब है कि जो प्रेजेंटेशन लेयर है वो ये काम कर रहा होता है। अगेन ये जो चीजें हैं प्रेजेंटेशन लेयर कंप्रेस करेगा नहीं करेगा ये डिपेंड करता है जो डेवलपर ने जिसने इसको एप्लीकेशन डेवलप किया है, क्योंकि उस एप्लीकेशन को पता है जब एक यूजर एज अ डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट में जब भेजेगा तो मुझे उसको कंप्रेस नहीं करना है। अगर उसको मैं डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट में नहीं भेजूंगा, ऐसे डायरेक्टली भेजूंगा तो मुझे उसको कंप्रेस करना है। ये पहले से प्री डिफाइन करता है आपका सॉफ्टवेयर डेवलपर। तो प्रेजेंटेशन लेयर का काम होता है किसी भी चीज को कंप्रेस करना, डिकम्प्रेस करना, डेटा को कंप्रेस करना, डिकम्प्रेस करना। कभी-कभी आपने देखा होगा जब आपको कोई फाइल भेजी जाती है, अगर मान के चलो आपके दोस्त ने कुछ दस बारह फाइलें, कुछ इमेजेस आपको मेल करी हैं, तो वहां पे एप्लीकेशन आपको पूछता है do you want to download separate separate और you can want to do a zip format. तो अगर आप उसको जिप फॉर्मेट में करके कर लेते हैं तो आपका एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली उन सभी ड-, जो, जो दस इमेजेस थी या दस फाइलें थी उसको कंप्रेस करके एक जिप फोल्डर में डाल के आपको डाउनलोड करने के लिए दे देता है। अगेन प्रेजेंटेशन लेयर ने क्या किया, डेटा को कंप्रेस कर दिया। आई होप सो सबने ये चीज कभी ना कभी नोटिस की होगी, नहीं किया तो कभी भी देखना, जब आपको कोई मल्टीपल डाउनलोडिंग फाइल भेजते हैं तो आपका एप्लीकेशन पूछता है वहां पे, do you want to download the save on a same file, तो सेम फाइल करो तो उसको जिप फॉर्मेट में डाल देता है। तो प्रेजेंटेशन लेयर का यहाँ पे काम होता है। <coughs> तो प्रेजेंटेशन लेयर का काम क्या हुआ, पहला काम डेटा को एक करेक्ट फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना, दूसरा डेटा को कंप्रेस करना, डिकम्प्रेस करना, तीसरा प्रेजेंटेशन लेयर का काम होता है डेटा को इनक्रिप्ट करना और डिक्रिप्ट करना। अगेन मैं दोबारा बता रहा हूं कैसे करता है, कैसे कंप्रेस करता है, कैसे इंक्रिप्शन करता है, वो हमारा जानना जरूरी है एज अ NETWORK ENGINEER, क्योंकि एप्लीकेशन लेयर, प्रेजेंटेशन लेयर और सेशन लेयर के ऊपर हमारे NETWORK ENGINEER काम नहीं करते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स काम करते हैं। तो हमें सिर्फ जानना है कि प्रेजेंटेशन लेयर का काम होता क्या है, क्योंकि जब आपसे इंटरव्यू में पूछेंगे can you tell me what is the responsibility of the presentation layer, तो यू कैन सी लाइक आप ये बोल सकते हो it provide it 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 convert your data in a certain format, it provide the compression, decompression, it provide encryption and decryption, that's it. वो आपको इससे ज्यादा कुछ पूछेगा भी नहीं। <coughs> तो ये होता आपके प्रेजेंटेशन लेयर का काम। नाउ अगला लेयर, गिव मी सेकंड, एक सेकंड दीजिएगा। अगला जो लेयर है विच इज सेशन लेयर। देखो सबसे पहले टॉप पे कौन सा होता है, एप्लीकेशन लेयर, उसके बाद प्रेजेंटेशन लेयर, फिर सेशन लेयर। डेटा जनरेट होता है एप्लीकेशन लेयर पे, फिर आता है वो हैंडओवर हो जाता है प्रेजेंटेशन लेयर पे, प्रेजेंटेशन के बाद डेटा हैंडओवर हो जाता है सेशन लेयर पे। जब सेशन लेयर पे जब डेटा रिसीव होता है तो सेशन लेयर का काम क्या होता है? सेशन लेयर का काम होता है, सेशन लेयर का काम होता है create, manage and terminate the session. तो आपका सेशन लेयर क्या करता है? आपके सेशन को क्रिएट करता है between server and client, manage करता है उस सेशन को, एंड फिर टर्मिनेट भी करता है सेशन को। अब यहां पे बात करते हैं एग्जाम्पल के लिए, मैं यहां पे एक वेबसाइट खोलता हूं, ध्यान से समझना। मैंने एक टैब खोला और मैंने यहां पे डाला cisco dot com, W W dot Cisco dot com. तो क्या हुआ, मेरे सिस्को के सर्वर से सेशन बन गया। <clears throat> मैंने डाला W W W dot Microsoft dot com, Microsoft dot com, तो मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट के सेशन के साथ मैं जुड़ गया, माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर के साथ मैं कनेक्ट हो गया। अगेन यूट्यूब डॉट कॉम, यूट्यूब के सर्वर से मैं कनेक्ट हो गया। फेसबुक डॉट कॉम, मैंने ना एक्चुअल में अपने सिस्टम पे शायद, चलो फेसबुक के अगर ट्विटर डाल देते हैं, ट्विटर लॉगिन, वाओ ट्विटर कैसा लोगो हो गया है। चलो ये ट्विटर के साथ मैं खुल गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरे पास अलग-अलग टैब है और हर टैब के साथ मैंने किसी ना किसी सर्वर के साथ क्या किया है, सेशन बनाया। जैसे इसमें सिस्को के सर्वर के साथ, यहाँ पे मैंने माइक्रोसॉफ्ट सर्वर के साथ, यहाँ पे यूट्यूब के साथ। तो सेशन लेयर का काम क्या है, आपके सिस्टम के साथ में उस सर्वर के साथ में कनेक्शन यानी सेशन को क्रिएट कर देना। तो सेशन क्या हो गया, क्रिएट हो गया। दूसरा, सेशन को क्रिएट करने के बाद वो सेशन लेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसको मैनेज भी करना। <coughs> मैनेज करने का मतलब क्या है कि मेरे को यूट्यूब वाले टैब में सिर्फ यूट्यूब का ही डेटा दिख रहा है, माइक्रोसॉफ्ट के टैब में सिर्फ मुझे माइक्रोसॉफ्ट का डेटा मिल रहा है, सिस्को वाले टैब में मुझे सिर्फ सिस्को का डेटा मिल रहा है। क्या सिस्को के इस, इस टैब के अंदर क्या मुझे यूट्यूब का डेटा मिल रहा है? नहीं। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि सेशन लेयर ने इसको मैनेज किया हुआ है, आपके डिफरेंट डिफरेंट टैब में डिफरेंट डिफरेंट सेशन बना हुआ है, और जिस टैब के सर्वर, जिस टैब में जिस सर्वर के साथ मेरा डेटा बना हुआ है, सेशन बना हुआ है, उस टैब में उसी सर्वर का डेटा क्या हो रहा है, रिसीव हो रहा है। तो सेशन लेयर ने क्या किया है, इसको मैनेज किया हुआ है। दैट इज वाई दो डिफरेंट सेशन या दो से ज्यादा डिफरेंट सेशन आपस में मर्ज नहीं हो रहे हैं, because the responsibility of session layer. उसके बाद अगर मैंने यहां पे इसको क्लोज कर दिया youtube dot com वाली वेब टैब को, तो यूट्यूब के सर्वर से मेरा सेशन क्या हो गया, टर्मिनेट हो गया। तो सेशन लेयर का काम है <clears throat> सेशन को क्रिएट करना, मैनेज करना, एज वेल एज टर्मिनेट करना। समझ में आया सबको, एवरीवन क्लियर है?
बिन्नी जी आपको भी समझ में आ रहा है, आप भी ज्वाइन हो रखे हैं, क्लियर है ना आपको भी?
Yes sir.
ओके आमिर आपको भी क्लियर है?
Yes sir.
जी सर, जी सर।
ओके ठीक है। अब एक चीज और देखो, मैंने दो, मैंने एक चीज बताया था कि जो हमारा एप्लीकेशन लेयर है, प्रेजेंटेशन लेयर है और जो सेशन लेयर है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है आपके एप्लीकेशन डेवलपर की। यानी अगर किसी सर्वर से आप कनेक्ट नहीं हो पा रहे हो, उसका नहीं मतलब कह रहे हो कि आपका एप्लीकेशन नहीं चल रहा है, तो एप्लीकेशन नहीं चल रहा है तो आपको नेटवर्क इंजीनियर को थोड़ी बुलाएगा, वो तो एप्लीकेशन वाले को बोलेगा भाई तेरा एप्लीकेशन काम नहीं कर रहा, चेक कर क्या दिक्कत है, राइट। तो कहने का मतलब है कि आपके एप्लीकेशन जो डेवलपर्स होते हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इन लेयर्स पे। यानी अगर इन लेयर्स पे कुछ इशू आया ना तो नेटवर्क इंजीनियर का कोई रोल नहीं है, ये सिर्फ सर्वर जो आपके जो एप्लीकेशन डेवलपर उनको पकड़ेंगे। सेशन लेयर में एक और काम बता देता हूं, ध्यान से समझिएगा। जो ये टर्मिनेट जो सेशन होता है ये दो तरीके से होता है, एक मैनुअल टर्मिनेशन और एक होता है ऑटो टर्मिनेशन। मैनुअल का मतलब है कि जब तक आप सेशन को टर्मिनेट नहीं करोगे सेशन टर्मिनेट नहीं होगा। और ऑटो टर्मिनेट का मतलब है सर्वर अपने एंड से खुद से टर्मिनेट कर देगा। आपने सर्वर से सेशन बना रखा है, सर्वर एक टाइम के बाद खुद से सेशन को क्या कर देगा, टर्मिनेट कर देगा। तो सब लोगों ने कभी ना कभी गौर किया होगा, जब आप जीमेल की वेबसाइट खोलते हो, आज मैंने यहाँ पे सपोज जीमेल खोल लिया अपनी स्टेप पे, या सिस्को की ये वेबसाइट खोल ली, अगर मैं इस वेबसाइट को क्लोज नहीं करूंगा, इस टैब को जब तक मैं क्लोज नहीं करूंगा तब तक मेरे को ये पेज दिखता रहेगा, सेशन बना रहेगा, टर्मिनेट नहीं होगा। रिफ्रेश करूंगा, वापस से उसी पेज पे आ जाऊंगा, मैं वापस से उसी पेज पे आ जाऊंगा। लेकिन अगर आप यही चीज एक नेट बैंकिंग ओपन करो तो क्या होगा, आपने लॉगिन किया, अपना डैशबोर्ड आया, आपने अपना बैलेंस चेक किया और आपने उसको लॉग आउट करना भूल गए, ये आप छोड़ दिए, तो आप देखोगे आफ्टर फाइव मिनट जब आप पेज को रिफ्रेश करोगे तो सेशन एक्सपायर्ड बता देता है। क्यों? क्योंकि उस डेवलपर ने पहले से ये डिफाइन किया हुआ है, क्योंकि बैंकिंग का साइट है, सिक्योर साइट है, तो किसी गलती से किसी यूजर ने लॉगिन करके छोड़ के चला गया तो उसके साथ धोखा हो सकता है। तो इसीलिए सॉफ्टवेयर डेवलपर ने क्या किया कि अगर जब आप नेट बैंकिंग कभी भी लॉगिन करेंगे तो सर्वर के अंदर पहले से ये सेशन बना हुआ होता है कि अगर किसी बंदे ने, यूजर ने सेशन बना लिया और सेशन उसका आइडल पे चला गया। आइडल कब बोलते हैं, मान के चलो आपने अपने लॉगिन किया, आप किसी न किसी टैब पे कर लो, चेक बैलेंस कर रहे हो, अकाउंट चेक कर रहे हो, फिर आपने आ, कुछ ट्रांजेक्शन देखी, तो आप जब क्लिक कर रहे हो तो डेटा आपके सर्वर के पास रिक्वेस्ट जा रहा है, सर्वर से वो डेटा फैच होकर आपके स्क्रीन पे दिखा रहा है। आपने क्लिक किया अकाउंट वाले बटन पे, फिर से रिक्वेस्ट गया, अकाउंट वाला टैब देखना चाहता है तो आपके सर्वर से अकाउंट वाला पेज लोड हो गया।
तो आपके कंटिन्यूसली आपके सिस्टम से डेटा की रिक्वेस्ट जा रहा है, सर्वर उस पेज को दिखा रहा है, और आपने डेटा अब उसके बाद पाँच मिनट के बाद आपने फाइल उसको छोड़ दिया ऐसे ही, तो क्या हुआ? क्या अब आपके सिस्टम से कोई डेटा जनरेट हो रहा है? तो नहीं जा रहा, आपसे आपके सिस्टम से कोई रिक्वेस्ट नहीं जा रही, सर्वर देख रहा है यार अब यूजर से ना कोई डेटा आ नहीं रहा है। तो पाँच मिनट के बाद या जो भी उस यूजर ने, जिसने भी उस डेवलपर ने उसको बनाया है, उसने जितना टाइम रखा है, ये मैं पाँच मिनट बोलूं कल को बोलूं सर मेरे तो दस मिनट में हो रहा है, आप तो गलत हो, नहीं, ये डिपेंड करता है कि डेवलपर ने कितना टाइम के हिसाब से दिया हुआ है। तो एक टाइम के बाद आपका सिस्टम अगर सेशन अगर आइडियल हो जाएगा तो वो ऑटो टर्मिनेट हो जाएगा सर्वर से। ये कभी ना कभी आपने फेस किया होगा, तो इसी को बोलते हैं ऑटो टर्मिनेशन। तो सेशन लेयर के ऊपर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो किसकी होती है? आपके नेटवर्क इंजीनियर की नहीं होती, एप्लीकेशन डेवलपर की होती है। क्लियर इतनी चीज? यस और नो?
Clear sir.
कोई डाउट है किसी को?
No sir.
ठीक है, आगे बढ़, ओके आगे बढ़ते हैं, एक, एक सेकेंड आगे बढ़ते हैं।
नो सर, ठीक।
नाउ ठीक है, म्यूट कर लीजिएगा। पानी लेके, पानी लेके। नाउ नाउ अब नेक्स्ट हमारा है ट्रांसपोर्ट लेयर। देखो अब जो मैं लेयर्स बता रहा हूं, ट्रांसपोर्ट लेयर, अब यहां से आपको अपने आंख नाक कान सब खुले रखने हैं, क्योंकि यही वो लेयर है जहां पे नेटवर्क इंजीनियर्स काम करते हैं। और इंटरव्यू में ध्यान रखना, सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आपसे एक ट्रांसपोर्ट लेयर से पूछा जाता है और दूसरा डेटा लिंक लेयर से पूछा जाता है, क्योंकि सबसे ज्यादा टर्मिनोलॉजीज इसी दो लेयर्स में होती हैं और सबसे ज्यादा बड़े लेयर्स होते हैं, और इसके अंदर, अ, अ, कह लो कि टर्म्स टर्मिनोलॉजी ज्यादा है, इस वजह से ज्यादातर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा मैं आगे बढ़ने से पहले मैं एक मिनट एक और चीज आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा। चलिए नाउ सो ट्रांसपोर्ट लेयर, अब ट्रांसपोर्ट लेयर का काम क्या होता है उसको पहले लिखवा देता हूं। ट्रांसपोर्ट लेयर का काम होता है सेगमेंटेशन। ट्रांसपोर्ट लेयर का सबसे पहला काम होता है segmentation. What do you mean by the segmentation? तो सेगमेंटेशन क्या है? It is a process, it is a process, it is a process to, to cut your data into small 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 pieces, small small pieces. It is a process to cut your data into small small pieces. That pieces are called chunk. उस चंक बोलते हैं, C H U N K। जो हमारे छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? चंक बोलते हैं। तो क्या होता है जब सेशन लेयर पर जब डेटा आता है उसके बाद सेशन लेयर क्या करता है, उस डेटा को हैंड ओवर कर देता है ट्रांसपोर्ट लेयर। जब ट्रांसपोर्ट लेयर सेशन लेयर से डेटा को रिसीव करता है तो उस डेटा को छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड करता है, छोटे-छोटे पार्ट में। उस पार्ट को हम लोग बोलते हैं चंक, उसको बोलते हैं हम लोग चंक। अब सेगमेंटेशन की रिक्वायरमेंट क्यों होती है? तो देखो, आपका जो डेटा है ना, कभी भी एक डायरेक्टली कह लो कि आपका डायरेक्टली सेंड नहीं किया जाएगा नेटवर्क पे, उसको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड किया जाता है। शायद आप लोगों को याद हो, जब आप आज से मैं ज़्यादा नहीं सात आठ साल पहले की बात करूं, जब हमारे पास डायल अप कनेक्शन वाले इंटरनेट होते थे, तो अगर आप व्हाट्सएप, सॉरी व्हाट्सएप तो उस टाइम बहुत कम ही था, आ, अगर आप गूगल पे कोई इमेज आप क्लिक करते थे तो image slow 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 open होता था और उसके बाद पूरी स्क्रीन पे आता था इस तरह से। यानी जो बड़ी फोटो थी वो धीरे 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 ओपन होती थी। कभी याद है, कभी किया है चीज आज से आठ दस साल पहले जब डायलअप कनेक्शन होते थे हमारे पास? यस और नो?
Yes, yes, sir. Yeah.
इमेज जब ओपन करते थे बहुत धीरे धीरे इमेज ओपन होता था। क्यों होता था? क्योंकि डेटा वो थोड़े थोड़े पार्ट में रिसीव होता रहता है, जितना इतना रिसीव होता रहता है उतना होता। आज भी अगर आप लोग टोरेंट से कभी मूवी डाउनलोड करते हो तो देखना जो टोरेंट पे जब डाउनलोडिंग हो रही होती है, I don't know आप लोगों ने किया कि नहीं किया, तो वहां पे आपके वो जो, जो मूवी या कुछ जो भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर रहे होते हो वो धीरे धीरे ग्रीन कलर होते, ग्रीन ग्रीन कलर में होते हैं और छोटे छोटे होते हैं। बाद में जब वो एकदम से पूरे ग्रीन हो जाते हैं पूरा का पूरा, तब उस फाइल को आप ओपन कर सकते हो, उससे पहले फाइल को नहीं देख सकते। तो ट्रांसपोर्ट लेयर का काम क्या होता है, छोटे छोटे पार्ट में उसको डिवाइड करना। जैसे कि मान के चलो एक मैसेज है हमारे पास, हेलो how are you, ये एक मैसेज है, मुझे इस मैसेज को क्या करना है, नेटवर्क में सेंड करना है। तो जैसे सेशन लेयर इस मैसेज को ट्रांसपोर्ट लेयर को हैंडओवर करेंगे, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ मैसेज का, आप मैसेज नहीं बोलोगे, ये फाइल ही होती है एक तरह से, लेकिन मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो ये मैसेज रिसीव, ये मुझे मैसेज भेजना है, तो ट्रांसपोर्ट लेयर ने मैसेज रिसीव किया, देखा कि ये मैसेज को मुझे भेजना है, तो मैं इसको एक बार में नहीं भेज सकता। तो आपका ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करेगा, इस मैसेज को अलग-अलग पार्ट में तोड़ देगा। ठीक है, इसने अलग-अलग पार्ट में इसको तोड़ दिया। ये सेंडर था जिसने इस मैसेज को भेजना था, ये रिसीवर है। ठीक है, तो अब ये डेटा क्या हुआ, ये सेंड किया, इसको मिला पहले, इसके बाद ये मिला, उसके बाद ये मिला, उसके बाद ये मिला, उसके बाद ये मिला। तो देखो अगर डेटा को ऐसे भेज दिया, अब रिसीवर ने डेटा को रिसीव किया, अब इस डेटा को दोबारा से क्या करना पड़ेगा, रीअसेंबल, रीअसेंबल करना पड़ेगा। अब रीअसेंबल करने के लिए मुझे क्या चाहिए, एक सीक्वेंसिंग। या देखो आपके पास एक 100 पेज की स्टोरी, स्टोरी बुक थी, उसके आपने नेट से डाउनलोड किया और 100 पेजेस आपने उसका प्रिंट आउट निकाला। अब उसको बाइंडिंग कराने के लिए आप अपने घर से जा रहे हो मार्केट में, गलती से वो सारे के सारे पेज आपके हाथ से छूट गए, नीचे गिर गए, तो उन पेजेस को दोबारा से उठा के आपको रीअरेंज करना है। तो रीअरेंज तभी कर पाओगे जब उसके ऊपर पेजेस नंबर लिखे होंगे। अगर उसके अंदर आप पेज नंबर ना डालो तो आपके बस की ही नहीं है कि उसको रीअरेंज कर लो। कर लोगे लेकिन it will take more and more time. 100 pages को एक सीक्वेंस में रीअरेंज करना, अगर आपको स्टोरी नहीं पता तो, तो फिर तो कर ही नहीं पाओगे। तो सीक्वेंसिंग का कहीं ना कहीं हमारा बहुत अच्छा रोल होता है चीजों को रीअरेंज करने के लिए। तो दैट इज वाई अगर मैं डेटा को छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड करके ऐसे ही नेटवर्क में भेज दूँ और रिसीविंग एंड पे उसको रीअसेंबल करना हो तो वो तभी कर पाएगा जब उसमें सीक्वेंसिंग का कॉन्सेप्ट हो। तो अब यहाँ पे क्या होगा, तो जब डेटा आपके छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड होते हैं तो यहाँ पे सीक्वेंसिंग होता है कि ये, ये पहला सेगमेंट है आउट ऑफ 5, ये बताएगा रिसीविंग एंड पे कि कितने टोटल सेगमेंट आने हैं और ये उसका कौन सा भाग है। तो 1 out of 5 sequence number, Two out of five, three out of five, four out of five, five out of five. अगर इस तरीके से डेटा गया तो पहले ये वाला डेटा पहुंचा, मान के चलो पहले ये वाला सेगमेंट पहुंचा। कभी भी सेगमेंट ऐसा नहीं है कि पहले ये जो सीक्वेंसिंग होगी कैसे भी पहुंच सकता है, ये कोई सीक्वेंस में नहीं पहुंचेगा, कभी कोई पहुंच रहा है कभी कोई पहुंच रहा है। तो जब इसने रिसीव किया तो इसको पता है, इस नंबर से देख के पता लगा लेगा कितने टोटल सेगमेंट आने हैं, पांच। इसका ये कौन सा भाग है, दो। उसके बाद हेलो आया, उसके बाद फिर आर आया, फिर ये क्वेश्चन मार्क आया, फिर इसके बाद यू आया। तो अब क्या करेगा ये, अब इसको रीअरेंज करेगा, हेलो को यहाँ पे लगाया, फिर हाउ को लगा दिया, फिर आर को लगाया, फिर यू को लगाया, और उसके बाद फिर क्वेश्चन मार्क को लगाया। तो इस तरीके से आपके पास ये आ गया। क्लियर है इतनी चीज, यस और नो? तो सीक्वेंसिंग दूसरा, दूसरा टास्क है सीक्वेंसिंग। कोई दिक्कत है यहाँ पे? एनी एनी डाउट?
No sir.
Clear है सबको, एवरीवन? आलम जी आपको भी क्लियर है?
Yes sir. Sir I have one question regarding sir, अगर डेटा रिसीवर एंड में पहुंच गया और उसमें से सारे वन सेकंड में अगर लॉस हो जाएं तो क्या वो अच्छा ओके
जी जी पूछो, बोलो बोलो। वो भी बताऊंगा, वो बताऊंगा, बताऊंगा, वो भी इसी के अंदर ही आएगा, जिसका बोलते हैं हम रीट्रांसमिशन, एक्नॉलेजमेंट का कॉन्सेप्ट होता है ट्रांसपोर्ट लेयर पे, है ना।
ओके सर।
तो वहां पे आपका रीट्रांसमिट होगा। अगर गुड क्वेश्चन आपका, अगर कोई एक डेटा लॉस हो जाता है, कोई एक सेगमेंट लॉस हो जाता है, तो उसकी एक्नॉलेजमेंट सामने से नहीं आएगी, तो सामने वाला समझ जाएगा कि मैंने चार सेगमेंट भेजे थे या पांच सेगमेंट भेजे थे, चार की एक्नॉलेजमेंट आई है, एक की नहीं आई है, तो जिसकी एक्नॉलेजमेंट नहीं आएगी उसको मैं दोबारा से रीट्रांसमिट करूंगा। ठीक है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए मैं आज के लिए इतना रखता हूं, कल हम लोग क्लास को थोड़ा एक्सटेंड कर लेंगे क्योंकि आज मेरे पास थोड़ा सा लिमिटेड टाइम है, तो उसके लिए सॉरी फॉर दैट। बट ये वीडियो मैं आप लोगों को भेज दूंगा, तो इसको एक बार रिकॉल जरूर कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, OSI model का ये कॉन्सेप्ट है। मैं जिस तरीके से डिटेल में डिस्कस करूंगा काफ़ी लेंथ है, क्योंकि OSI model तो एक घंटे में लोग खत्म करा देते हैं, मेरा तीन घंटे से भी ऊपर का सेशन जाता है, क्योंकि ये मैं इतनी डिटेल में लेके जाता हूं ताकि आपका कॉन्सेप्ट OSI model में कहीं से भी कुछ छूटे ना। ठीक है, कोई डाउट यहाँ पे है तो अब आप पूछ सकते हैं।